नमस्कार, मैं राहुल तिवारी और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. लेकर आया हूं आपके लिए तेज रफ्तार से बड़ी खबरों का बुलेटिन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। कोरोना वायरस के संक्रमण पांच मरीज नागपुर से एक नामी गिरामी अस्पताल से भागे। कर्नाटक में बस कंडक्टर ने की पहल, बांटे सभी या, बस यात्रियों को मुफ्त मास्क, सरकार से भी की मुफ्त मास्क बांटने की अपील। माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक बिल गेट्स ने कंपनी के निर्देशक मंडल से दिया इस्तीफा। नजरबंदी हटने के बाद पहली बार फारूक अब्दुल्ला ने अपने बेटे उमर अब्दुल्ला से मुलाकात की। गुलाम नबी आजाद सहित कई नेता भी उनसे मिले। हरियाणा के जींद में ठेके की जमीन पर ओलावृष्टि से फसल बर्बाद, सदमे में किसान ने की मौत। चंडीगढ़ वासियों से नगर निगम ने की रिकॉर्ड तोड़ कमाई, इक्यावन करोड़ रुपए की राशि की वसूली। अब खबरें विस्तार से। दुनिया भर में अपने पैर पसार चुके कोरोना वायरस से भारतवासी भी भय के साय में जी रहे हैं। भारत में भी लगातार कोरोना वायरस संक्रमण के लोगों की संख्या बढ़ रही है। वहीं नागपुर के एक नामी गिरामी अस्पताल में कोरोना वायरस के पांच मरीज भाग चुके हैं। कर्नाटक में एक सरकारी बस कंडक्टर ने बस चालक के साथ मिलकर बस में बैठे सभी यात्रियों को कोरोना संक्रमण से बचने के लिए मास्क बांटे। इस कंडक्टर का नाम एम एल नद्दाफ है। इसका कहना है कि हमने यह पहल इसलिए की क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से यात्री यात्रा को टाल रहे थे। मैं सरकार से भी ये उम्मीद करता हूं कि सरकार ऐसे मास्क फ्री में बांटेगी। माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक और प्रौद्योगिक सलाहकार बिल गेट्स ने कंपनी के निर्देशक मंडल से इस्तीफा दे दिया है। माइक्रोसॉफ्ट ने उनके इस्तीफे की वजह सामाजिक कार्यों के लिए अधिक समय देना बताया है। हालांकि वह कंपनी में सीईओ सत्या नडेला और अन्य अधिकारियों के प्रौद्योगिक सलाहकार के रूप में काम करना जारी रखेंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता फारूक अब्दुल्ला ने शनिवार को अपने बेटे और पार्टी नेता उमर अब्दुल्ला से मुलाकात की, जहां श्रीनगर में सार्वजनिक सुरक्षा कानून के तहत फारूक अब्दुल्ला को हिरासत में लिया गया था। फारूक अब्दुल्ला को शुक्रवार रिहा कर दिया गया है। हरियाणा जींद स्थित इगरा गांव के खेतों में बारिश के बाद जलभराव होने के कारण फसल बर्बाद होने की वजह से रामफल की मौत हो गई। परिजनों के अनुसार रामफल वीरवार शाम को बारिश के बाद खेतों में गया था। खेतों में जाने के बाद वो वापस नहीं आया। नगर निगम में चल रहा वित्तीय सत्र इस माह खत्म हो जाएगा। इस दौरान नगर निगम ने शहरवासियों से जमकर हाउस टैक्स और प्रॉपर्टी टैक्स वसूला। नगर निगम ने सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए अब तक इक्यावन करोड़ रुपए की राशि वसूल की है। चलिए इजाजत लेता हूं आपसे, तो फिर लौटूंगा तेज रफ्तार के साथ बड़ी खबरों का बुलेटिन लेकर।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।